तो मैंने एक वीडियो बनाई थी आपके लिए कंडेंसर क्लीन करने के लिए। coil cleaner के साथ में कंडेंसर को क्लीन करके दिखाया था। उसमें ही एक सवाल था कि radiator को इसके साथ में क्लीन कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं। और भी बहुत सारे सवाल थे, उन सारे सवालों का मैं जवाब साथ साथ में देता रहूँगा, वीडियो में बने रहिएगा। बट बेसिकली आपको बता दूँ कि कंडेंसर तो मैंने ऑलरेडी आपको क्लीन करके दिखा दिया, पर radiator को क्लीन कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, बहुत बड़ा सवाल था। और आज आपको मैं साथ साथ में दिखाने वाला हूँ कि radiator को कैसे क्लीन किया जाता है coil cleaner के साथ में। तो आप देखेंगे इस radiator में भी बहुत सारे बग्स चिपके रखे हैं। यहाँ पे बग्स मतलब जितने भी कीड़े मकोड़े और मिट्टी वगैरह है, इस radiator में बहुत सारी चिपकी रखी है। और मैं आपको बता दूँ, सबसे बड़ा सवाल था कि कंडेंसर में और radiator में फ़र्क क्या होता है। तो सर मैं बता दूँ, अगर आप बिल्कुल नए हैं तो radiator जो होता है उसके ऊपर में आपको ऐसे प्लास्टिक की ना एक पार्ट जैसा मिलेगा। कोई भी radiator होगा उसके ऊपर में आपको प्लास्टिक का ऐसे पार्ट जैसा मिलेगा, बट कंडेंसर में को, कोई भी आपको प्लास्टिक का पार्ट नहीं मिलेगा, ना तो ऊपर में ना तो नीचे में, जाली में कोई भी आपको प्लास्टिक का ऐसे होज टाइप के नहीं मिलेंगे, मतलब रेलिंग टाइप की नहीं मिलेगी। दूसरा जो कंडेंसर आपका होता है, कंडेंसर में आपको छोटी छोटी पाइपें मिलती हैं, मतलब इस तरह की अटैचमेंट्स मिलेंगी एल्यूमिनियम टाइप की, और यहाँ पे कोई प्लास्टिक वगैरह की अटैचमेंट्स नहीं मिलेंगी आपको एल्यूमिनियम, क्योंकि पाइप्स जो होती हैं इसकी छोटी ही रहती हैं, ज़्यादा बड़ी नहीं रहती हैं। इस तरह की अटैचमेंट्स आपको अगर जिस भी जाली में मिलती हैं वो आपका कंडेंसर है। ये बेसिक डिफरेंस मैं बता रहा हूँ आपको, जो बिल्कुल नए लोग हैं। और साथ में आपको बता दूँ, ये पाइप जो निकल रही है ये भी आपके कंडेंसर में जाके लगती है। इस तरह की पाइप आपको radiator में नहीं मिलेगी। और radiator में जो आपको पाइप अटैचमेंट्स मिलेंगी वो इस तरह का किसी किसी गाड़ी में ढक्कन होता है, किसी किसी में नहीं होता है, यहाँ पे कूलेंट डालने वाला। और साथ में जो आपको होज मिलेगा, मतलब पाइप्स मिलेंगी, ऐसे मोटी मिलेंगी, रबड़ की पाइप टाइप की मिलेंगी, वो आपका radiator होता है। ये बेसिक डिफरेंस है बिल्कुल नए लोगों के लिए, आप इजीली पकड़ जाएंगे कि कौन सा radiator है और कौन सा कंडेंसर है। तो ये तो मैंने आपको बता दिया। साथ में आने वाली वीडियोस में मैंने ये कंडेंसर ऑलरेडी निकाल रखा है, मैं आपको बता देता हूँ। बहुत सारी अच्छी अच्छी वीडियोज़ मैं बनाने वाला हूँ, स्पेशली एसी सिस्टम के ऊपर में, क्योंकि अपनी गाड़ी का मैंने एसी सिस्टम डिलीट कर रखा अभी। यहाँ पे कंप्रेसर लगा रहता है आगे, कंप्रेसर मैंने ऑलरेडी यहाँ गाड़ी से निकाल रखा है आपको दिखाने के लिए। बहुत सारी चीज़ें मैं दिखाऊंगा आगे आने वाली वीडियोस में। और साथ में आपको बता दूं, यहाँ पे पाइप्स लगी रहती हैं और एक कूलिंग coil है अंदर में, ये कूलिंग coil की तरफ में जाती हैं। ये पाइप्स भी मैंने निकाल रखी हैं, कूलिंग coil भी आपको निकाल के दिखाऊंगा। सारी चीज़ें किस तरह से वर्क करती हैं, किस तरह से क्लीनिंग होती है, कैसे सर्विसिंग होती है, हर चीज़ मैं आपको एसी सिस्टम के बारे में बताने वाला हूँ। बट आज बेसिकली मैं आपको radiator क्लीन करके दिखाऊंगा इस coil cleaner के साथ में, और सारे सवाल जो होंगे वो साथ साथ में हम उन सवालों का जवाब भी ढूंढ लेंगे इस वीडियो में ईजिली। तो पिछली वीडियो में तो मैंने खाली एक बोतल में छेद करके इस केमिकल को यूज़ किया था, बट इस वीडियो में मैंने अभी ये जुगाड़ बनाया है, इसकी मैं बात कर रहा था आपके साथ में। ये कॉलिन के ऊपर में जो ढक्कन टाइप का लगा रहता है ना, स्प्रेयर टाइप का, वो मैंने निकाला है कॉलिन की बॉटल से, और एक बॉटल ली है मैंने ये छोटी सी, इसमें मैं अभी केमिकल डालूंगा और उसके बाद में इसको मिक्स करके अच्छे तरीके से। और याद रखिएगा, जितना कम आप इन केमिकल्स का यूज़ करेंगे उतना ही अच्छा रहता है। मतलब साल में एक बार चलता है, दो साल में एक बार अगर आप करेंगे तब भी ये चलेगा। और यहाँ पे आप देखेंगे मैंने बहुत ही कम क्वांटिटी का यूज़ किया है इस केमिकल का, सो that कि ये नुकसान ना पहुँच जाए। किसी भी चीज़ को अगर आप ज़्यादा मात्रा में यूज़ करते हैं, चाहे वो दवाई हो चाहे केमिकल हो, किसी भी चीज़ का अगर आप ज़्यादा मात्रा में यूज़ करते हैं तो वो नुकसान करेगा ही करेगा, ये हमेशा याद रखिएगा। तो यहाँ पे देखेंगे कितनी थोड़ी क्वांटिटी मैंने ली है, हमारा बेसिक पर्पज़ क्लीन करना है, तो ये क्लीन इतनी क्वांटिटी अच्छे तरीके से क्लीन कर देगी।
और इतना लेने के बाद में आपको इसके साथ में पानी मिक्स करना है। जितना ज़्यादा पानी का यूज़ करेंगे उतना बढ़िया रहेगा। और याद रखिएगा, अगर हार्ड वाटर का आप यूज़ कर रहे हैं तभी इतना अच्छा रिजल्ट नहीं देता है। आ, पानी में अगर साल्ट का कंटेंट कम है तो ज़्यादा अच्छा रहता है। और कोई भी अगर आप क्लीनर यूज़ करते हैं वो अल्कलाइन हो तो ज़्यादा बढ़िया रहता है, एसिडिक या फिर बेसिक नहीं होना चाहिए। तो ये मैंने पूरा पानी के साथ में भर लिया इस बॉटल को और अच्छे से शेक करने के बाद में पहले मैं कंडेंसर को पानी से धो लूँगा और उसके बाद में इसको बढ़िया तरीके से स्प्रे करूँगा। धोने का मेरा पर्पस यही है कि पहले पानी से जितनी क्लीनिंग हो जाए उतना अच्छा रहेगा। और इसको साथ में मैं स्प्रे करूंगा हर फिन्स के ऊपर में, मतलब ऊपर से लेके नीचे तक जितने भी फिन्स हैं उनके ऊपर मैं इस केमिकल को मैं स्प्रे करूंगा। तो कंडेंसर क्लीनिंग वाली वीडियो में जो सबसे बड़ा सवाल था वो ये था कि ये केमिकल मिलता कहाँ पे है। तो सर ये जितनी भी आपकी एसी की स्पेयर पार्ट्स की शॉप रहती है, एसी की मैं अगर बात करूँ तो जो आपके हाउस होल्ड एसी होते हैं, जो घर में आप एसी लगाते हैं, उनकी जो भी स्पेयर पार्ट्स की शॉप रहती है या फिर उनकी सर्विसिंग की शॉप्स रहती है, उनके पास में ये केमिकल रहता है हमेशा। coil cleaner के नाम से ये केमिकल आता है, उनके पास में हमेशा ये केमिकल आपको ईजिली मिल जाएगा और बहुत कम रेट में मिल जाएगा। लिंक मैंने इसलिए ही शेयर नहीं किया है क्योंकि ऑनलाइन ये बहुत महंगा है और हमारा सारा पर्पस जो है उसको ख़त्म कर देगा। अगर हम दस रुपये बीस रुपये का काम अगर ढाई हज़ार तीन हज़ार में कर रहे हैं, उससे अच्छा तो बेटर है किसी एसी के सर्विसिंग करने वाले को ही उतने पैसे दे दें, हमारे को इतना तामझाम करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो आपके पैसे बर्बाद ना हो इसलिए मैंने ऑनलाइन लिंक शेयर ही नहीं किया है। यही बेसिक कारण है क्योंकि ये बहुत ही सस्ती मतलब रेट्स में आपको दुकानों में मिल जाता है और आप किसी भी घर वाला जो आपका एसी ठीक करने वाला होगा या फिर उसकी स्पेयर पार्ट्स की शॉप होगी, वहाँ पर आपको ये केमिकल मिल जाएगा। तो सेम कंडेंसर क्लीनिंग की तरह मैं जैसे कंडेंसर क्लीन किया था उस तरह से मैंने स्प्रे कर दिया है और अपना इसने रिजल्ट दिखाना शुरू कर दिए हैं। मैंने क्वांटिटी कम यूज़ की है इसलिए उतना झाग नहीं बनेगा यहाँ पे, और करना भी नहीं चाहिए। जितनी कम क्वांटिटी का आप यूज़ करेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा। एक सवाल मुझे इस वीडियो में और आया था कि क्या इसे घर के एसी में यूज़ कर सकते हैं। तो सर ये जो प्रोडक्ट बना है ये आपके हाउस होल्ड एसीज़ के लिए ही बना है। जितने भी आपके एसी सर्विसिंग करने वाले आते हैं वो इसी केमिकल का यूज़ करते हैं। जब भी आप चाहे किसी भी कंपनी से एसी की सर्विसिंग करवाएंगे, वो लोग जो प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं वो यही होता है आपकी घर के एसी क्लीन करने के लिए। गाड़ी का एसी क्लीन करने के लिए ये प्रोडक्ट्स नहीं बने हैं। हालांकि एक चीज़ मैं आपको बता दूं, घर के एसी में और गाड़ी के एसी में कोई फ़र्क नहीं होता है, दोनों लगभग सेम होते हैं। फ़र्क सिर्फ इतना ही है, ये आपका जो है इंजन से चलता है, वो आपका इलेक्ट्रिसिटी से चलता है। बाकी जो फिनोमिना होता है वो लगभग सेम होता है। तो radiator में इसने रिजल्ट सभी दिखाना शुरू कर दिए हैं और आपको पता लग ही चुका है दो सवालों का कि ईजिली किसी भी एसी की शॉप में मिल जाएगा और आप इसके घर के एसी के लिए बेधड़क यूज़ कर सकते हैं। बट ध्यान आपको यही रखना है कि कम क्वांटिटी में यूज़ करिए, ज़्यादा क्वांटिटी में यूज़ मत करिए। किसी भी चीज़ का ज़्यादा क्वांटिटी में यूज़ करना ख़राब होता है, वो अच्छा नहीं होता है। एक सवाल और था कि क्या ये कंडेंसर को या फिर आपकी कूलिंग coil को या फिर radiator को कहीं गला तो नहीं देगा, यहाँ पे रस्टिंग तो नहीं होगी। तो सर मैं बाद में फिर आपको बताता हूँ, अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में यूज़ करते हैं तो नुकसान 110% होता ही होता है किसी भी चीज़ का अगर आप ज़्यादा यूज़ करते हैं। ये मेरी पर्सनल गाड़ियाँ हैं, मैं आपको यूज़ करके दिखा रहा हूँ और साथ में आपको रिजल्ट्स का पता भी लग जाएगा। अगर आपको आज यूज़ नहीं करना है, आप मेरे से आने वाले वक्त में पूछ सकते हैं कि मुझे कुछ नुकसान हुआ है या नहीं हुआ है। मैं आपको एकदम बिल्कुल अनबायस्ड जो मेरे साथ हुआ होगा मैं आपके साथ में 110% शेयर करूंगा।
तो radiator मेरा बहुत एक अच्छे तरीके से क्लीन हो रहा है, आपके सामने में ही है और झाग बन रहा है यहाँ पे। कम क्वांटिटी में मैंने यूज़ किया है, इसलिए उस तरह का झाग नहीं बन रहा है जिस तरह से हमने दूसरी गाड़ी का क्लीन किया था, जो मैंने आपको पहले गाड़ी दिखाई थी। ये वैगनार है और आने वाले टाइम में मैं आपको बता देता हूँ कि एसी सिस्टम के ऊपर में कंप्लीट आपको वीडियोस मिलने वाली हैं। कंप्रेसर के अंदर में क्या होता है, क्या मामला रहता है, कैसे गैस भरी जाती है, सही गैस की क्वांटिटी का पता कैसे करें कि कितनी गैस है हमारे एसी सिस्टम में, कितनी नहीं है, एफिशिएंट कूलिंग कैसे ली जाती है, कंप्लीट एसी की सर्विसिंग कैसे की जाती है, ये सारी वीडियोज़ मैं आपको देने वाला हूँ आने वाले वक्त में। तो अभी जब इतने इसने अपना सारा काम करना जो है शुरू कर दिया है, ऑलमोस्ट हमारा काम हो ही चुका है। मैंने कम क्वांटिटी में यूज़ किया था इसलिए झाग यहाँ पे कम बना है। तो अगर आपके साथ में भी ऐसा हो रहा है तो ये अच्छा ही है, कोई ख़राब नहीं है। तो हमारे को अभी इसको धोना है, तो धोने का प्रोसेस मैं आपको बता देता हूँ। सर प्रेशर वॉशर जो होता है उसका ज़्यादा यूज़ मत करिए, जितना कम प्रेशर रहेगा उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। कारण क्या है कि इसके जो फिन्स होते हैं वो टेढ़े हो जाते हैं। तो अगर प्रेशर वॉशर से आप साफ़ करते हैं और उसके बाद में अगर फिन्स को टेढ़ा कर देते हैं तो फिर आपकी की कराई जो मेहनत होती है उसके ऊपर में पानी फिर जाता है, क्योंकि अगर फिन्स टेढ़े हो जाते हैं तब आपका एयर फ्लो एकदम रुक जाएगा। तो प्रेशर वॉशर जो है उसका आप यूज़ मत करिए। जो वीडियो में सबसे बड़ा सवाल था वो यही था कि ये केमिकल मिलेगा कहाँ पे। सर मैं आपको बता दूं कि अगर आपको केमिकल नहीं मिल रहा है, अगर आप इसको नहीं ढूंढ पा रहे हैं, आप सिंपली ऐसे जिस तरह से अभी मैं पानी से धो रहा हूँ, बिना केमिकल यूज़ करिए, आप ऐसे पानी से धो देंगे। अगर शैम्पू का यूज़ कर लेंगे या फिर किसी भी डिटर्जेंट का यूज़ कर लेंगे तब भी अच्छा रहता है, कोई नुकसान नहीं करता है, भले ही आपको फ़ायदा ही देगा वो। तो सिर्फ बेसिक पर्पज़ जो हमारा है वो यही है कि कंडेंसर और radiator दोनों में जो भी धूल मिट्टी होती है वो हमारी अच्छी तरीके से साफ़ होनी चाहिए, वहाँ पे एयर फ्लो जो है वो रुकना नहीं चाहिए। मेरा बेसिक पर्पज़ वीडियो बनाने का यही था। अगर आप इसको मतलब हफ्ते में, दो हफ्ते में एक बार कर लेते हैं, पानी से ही अगर धोते रहते हैं तो आपको केमिकल यूज़ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। केमिकल यूज़ करने की ज़रूरत हमें तब पड़ती है जिस टाइम पे हमारी गाड़ी जो है वो हमने सर्विस ही नहीं करवाई होती है, कभी ऐसे पानी मरवाया ही नहीं होता ऊपर में कंडेंसर पे या फिर radiator पे, तब हमारे को ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। अगर आप रेगुलरली पानी का यूज़ करते हैं हफ्ते दो हफ्ते में तो आपको कभी भी केमिकल का यूज़ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी और वो ज़्यादा अच्छा है आपके लिए। बेसिक ध्यान आपको यही रखना है, अगर आप केमिकल का यूज़ करते हैं तो एक भी केमिकल का जो कण है वो बचने नहीं पाए। आप भले ही आपको आधा घंटा लग जाए गाड़ी धोने में, केमिकल का एक भी हिस्सा आपको गाड़ी में छोड़ना नहीं है, क्योंकि वो बाद में रिएक्ट करता रहेगा हल्का हल्का और उसके कारण जंग लगता है। जो लोग बोलते हैं ना कि केमिकल यूज़ करने के कारण जंग लगता है या फिर कॉइल ख़राब हो जाती है, कॉइल ख़राब होने का सिंपल रीज़न यही रहता है कि हम अच्छे से उसको धोते नहीं हैं, हम कोताही बरत देते हैं। तो अगर आप धोएंगे नहीं, केमिकल वहाँ पे छूट जाएगा और छूटने के कारण में वो नुकसान करेगा। अगर आप इसको साफ कर देते हैं अच्छे तरीके से तो ये नुकसान नहीं करता है, राइट। तो यहाँ पे आप देख ही रहे हैं, मैंने जो पानी का प्रेशर है उसका जो फ्लो है उसको थोड़ा फैला रखा है, मतलब चौड़ा कर रखा है थोड़ा सा, और मतलब लेफ़्ट टू राइट इसको यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि इसके जो फिन्स हैं, उनकी जो डायरेक्शंस है, वो लेफ़्ट टू राइट है मतलब पैरेलल है, ग्राउंड के पैरेलल है, वर्टिकल नहीं है। तो इस तरह से मैं वॉश करूँगा और वॉश करने के बाद में रिजल्ट्स जो हैं मेरे को बहुत ही अच्छे मिलने वाले हैं। आने वाली वीडियोज़ आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली हैं, क्योंकि पूरा इसी सिस्टम मैं उसमें कवर करने वाला हूँ। और स्पेशली जो आपके ये फिन्स टेढ़े हो जाते हैं ना, इनको कैसे सीधा किया जाता है, इनको भी आपको आने वाली वीडियोज़ में दिखाऊँगा। तो आशा करता हूँ आपके सवालों के आपको जवाब मिले होंगे और वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।